स्वागत है आपका आपके अपने ही यूट्यूब चैनल Traders Dream में और आज के इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे Yes Bank स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक के जो 8 परसेंट का डाउन ट्रेंड दिखा है आई डोंट थिंक सो कि जो हमारे चैनल के रेगुलर व्यूअर हैं वो हैरान हुए होंगे, क्योंकि ये हमारा एक्सपेक्टेड था। हमने चार्ट पे ऑलरेडी देखा था कि चार्ट स्ट्रक्चर वीक था। उसके बाद हाई कोर्ट का ऑर्डर हमने देखा 8000 करोड़ के बॉन्ड्स को लेकर के, जिसको Yes Bank ने सुप्रीम कोर्ट में अपील करा है, लेकिन वो भी एक बैड न्यूज़ था। रिजल्ट बेहतर दिखा, अभी भी मैं कह रहा हूं रिजल्ट काफ़ी बेहतर है, लेकिन इसके बाद चूंकि रेटिंग एजेंसियों ने थोड़ा टारगेट कट प्राइस नीचे का करा है और जो कॉमन इन्वेस्टर हैं, जो रिटेल ट्रेडर हैं, उनको ज़्यादा फाइनेंशियल समझ नहीं है, जिसके कारण ये पैनिक सेलिंग दिखा है। लेकिन ये सेलिंग बिल्कुल एक अपॉर्चुनिटी है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए लॉन्ग होने का। तो समझेंगे Q3 के रिजल्ट के बाद का क्या आउटलुक इस समय न्यूज़ ट्रेंड होते हुए दिख रहा है। यहां देखेंगे, हमने देखा हायर प्रोविजनिंग के कारण नेट प्रॉफिट डाउन होते हुए दिखा है, लेकिन ओवरऑल जो नेट इंटरेस्ट इनकम था वो काफ़ी बेहतर दिखा। कंपनी के डेट देखेंगे, एनपीए देखेंगे तो लगभग नहीं के बराबर होते हुए दिख रहा है और ये इंपैक्ट थोड़ा शॉर्ट टर्म पेनफुल होता है, लेकिन लॉन्ग टर्म काफ़ी फ्रूटफुल होने वाला है। यहाँ टारगेट प्राइस 17.5 के दिए हैं, किसने दिए हैं? एमएस ने दिए हैं। अगर इसको इतना ही अंडरवेट करना था तो ये 10 का दे देता, 12 का दे देता, तो हम समझते कि चलो ठीक है, अब पैनिक करना है, अब निकलना है। और इसमें भी इसका यही कहना है, हायर प्रोविजन लोअर मार्जिन, ये जो प्रोविजन है नेक्स्ट टू टू थ्री क्वार्टर में आपको 100% तो कभी बैंकिंग में होता नहीं, लेकिन काफी लोअर आते हुए दिखेगा। यहाँ प्रशांत कुमार विजनरी पर्सन जो है उसने क्या कहा है कि हमने सुप्रीम कोर्ट में अपील किया है, सिक्स वीक के स्टे मिला है और आगे ये काफी स्ट्रॉन्ग ओपिनियन है, लीगल ओपिनियन है, स्ट्रॉन्ग केस है और ये केस हम जीतेंगे। और उसके साथ ही जो लोन ग्रोथ के एक्सपेक्टेशन करे गए हैं 15 टू 20 परसेंट का करा गया है। Overall there is no risk downside to consider exercising warrant option. इस प्रकार के जब स्टेटमेंट कमेंट्री जब किसी कंपनी के मैनेजमेंट से आता है तो उसके शेयर होल्डर के लिए काफी बेहतर होता है। यहां क्या देखा, पहला रिजेक्शन 25, दूसरा रिजेक्शन 23, तीसरा रिजेक्शन 20, और जब इस प्रकार के तीन तीन रिजेक्शन हो तो सबको पता है कि डाउन ट्रेंड आएगा। इसलिए हमने क्या कहा, 15 to 17 is a major demand zone, major support zone, और यहां 17 के ही तो एमएस ने टारगेट प्राइस दिए हैं। 15 से 17 के बीच के प्राइस एक अपॉर्चुनिटी है। किस प्रकार से 17 से बाउंस बैक करा है, आई डोंट थिंक सो कि ये 15 के लेवल को ब्रेकडाउन करेगा। बिल्कुल पैनिक नहीं करे, इस जोन में चाहें तो एवरेज आउट कर सकते हैं। ये जोन बिल्कुल वेट एंड वॉच का था, यहाँ बाई सेल करने की कुछ जोन था ही नहीं। और once it will break 22 then again we can see 32 से 50 प्लस तक का लेवल्स दिखेंगे। डोंट नीड टू पैनिक, बिल्कुल पैनिक करने की गलती नहीं करेंगे।